नमस्कार, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। एक खबर लेकर के आपके सामने आए हैं। आपको पता है कि जब कांग्रेस को सत्ता से बाहर करने के बाद जब कांग्रेस विरोधी गठबंधन ने Bihar में अपनी पकड़ मजबूत की तो उसमें पदार्पण हुआ लालू प्रसाद और नीतीश कुमार का। लालू प्रसाद और नीतीश कुमार के साथ साथ और कई नेता इस समय में, इस कालखंड में आए जो लालू प्रसाद के साथ दांत की रोटी कहा जाता है या लंगोटिया कह लीजिए राजनीति में, वो उनके साथ थे। 2000 और 2000 से पहले 1990 से लेकर के 2005 तक की अगर गणना करें तो इस बीच में लालू प्रसाद का शासन था और लालू प्रसाद के शासन को नीतीश कुमार जो आज उनके साथ हैं, उन्होंने जंगल राज की संज्ञा दी थी। जंगल राज की अगर बात करें तो लालू प्रसाद के इस शासन को जंगल राज क्यों कहा जाता था, ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि अपहरण, अन्य अन्य जो बातें होती थी उन बातों को लेकर के सारा का सारा दोष लालू प्रसाद पर दिया। चूंकि मुखिया लालू प्रसाद थे, इसलिए जैसे आज जो कुछ भी हो रहा है वो नीतीश कुमार के माथे मढ़ा जा रहा है। सत्ता में रहने का जो अपना टशन है वो तो होता ही है, लेकिन लालू प्रसाद का एक अलग तरह का जो मंडली था उस मंडली में कई लोग शामिल थे, जिसमें जगदानंद सिंह शामिल थे, अब्दुल बारी सिद्दीकी शामिल थे, शिवानंद तिवारी शामिल थे, भोला यादव थोड़ा बाद में आए थे, लेकिन उसके बाद सुरेंद्र यादव का नाम ले ले, और ऐसे कई नेता थे, करीब एक दर्जन के आसपास जो नेता थे उनके इर्द गिर्द रहा करते थे। श्याम रजक की बात कर लें या फिर रामकृपाल यादव की बात कर लें, ये सब लोग उनके इर्द गिर्द रहते थे और उनके कोर टीम का हिस्सा थे। हर जो काम होता था उसमें इनकी सहभागिता होती थी। हालांकि लालू प्रसाद के बारे में कहा जाता है कि सुनते सबकी थे लेकिन करते अपने मन की थे। अब जबकि एक बार फिर से सत्ता में वापसी हुई है लालू प्रसाद की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल का, तो कहीं ना कहीं इस बार वापसी का कुछ अलग रास्ता आपको नजर आ रहा होगा, क्योंकि इस बार एग्रेसिव नहीं डिफेंसिव राजनीति कर रही है राष्ट्रीय जनता दल। इसका सीधा मतलब है कि अब कमान लालू प्रसाद के हाथ में नहीं बल्कि तेजस्वी यादव के हाथ में है। लेकिन उसके बावजूद भी जो लालू प्रसाद का कुनबा है, जो लालू प्रसाद की मंडली है, वो अपना एक्शन करना नहीं छोड़ती है। जैसे आपने दो दिन पहले ही देखा कि अब्दुल बारी सिद्दीकी ने किस तरह की बातें की। ये कहा जाता है कि लालू प्रसाद के जब बैठकी लगती थी तो बहुत सारी बातें होती हैं। आप जानते हैं कि एक राजनेता के साथ साथ एक व्यक्ति भी हैं, सामाजिक ताना बाना भी है और हर कोई अपने सर्किल में बैठ करके बहुत सारी बातें करता है। अब अब्दुल बारी सिद्दीकी ने जहां महिलाओं को लेकर के लिपस्टिक और बॉबकट की बात की, उसको लेकर के हंगामा हुआ, तो जगदानंद सिंह ने जिस तरह से सनातन की बात को लेकर के अपनी बातें रखी, या अक्सर उनको आपने हम कई बार बता चुके हैं कि पैर छूने पर भी उनके यहाँ पाबंदी है, ये सारी चीज़ें होती है। सुरेंद्र यादव के बारे में भी आप जानते ही हैं एग्रेसिव राजनीति करते हैं। तो वहीं भोला यादव के बारे में भी आपको पता है कि लालू प्रसाद के इर्द गिर्द परिक्रमा करते रहते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इसमें शिवानंद तिवारी हैं वो वोकल भी हैं और शिवानंद तिवारी अक्सर अपने बयानों को लेकर के चर्चा में भी रहते हैं। आज भी 80 के उम्र के आसपास पहुंच गए हैं और इसके बावजूद भी उनका एक्शन और उनका एक्टिवनेस आपको सबसे ज़्यादा नजर आएगा। एक तरफ जहां लालू प्रसाद और उनकी पार्टी पर यह आरोप लग रहा है कि सत्ता में आने के बाद एक बार फिर से अपने पुराने काम में लग गए हैं, लेकिन नीतीश कुमार का दावा है कि पुराना काम संभव नहीं है मेरे रहते हुए। नीतीश कुमार ने नारा दिया है न्याय के साथ विकास और कानून का राज। खैर, अब इन सारी बातों से अलग आपको हम बता रहे हैं कि नीतीश कुमार को आगे बढ़ा करके लालू प्रसाद ने इंडिया गठबंधन तो बनवा दिया। अब ये इंडिया गठबंधन अपना काम करना शुरू कर चुका है। जिस स्पीड में चाहिए उस स्पीड में काम नहीं कर रहा है, लेकिन जातीय गणना का रिपोर्ट Bihar में आने के बाद से एक्शन बहुत बढ़ गया है। हालांकि ये एक्शन अगर पॉजिटिव सेंस में होता, क्योंकि अब तक इसमें खामियां निकाली जा रही हैं और इसमें एक्सक्यूजेज हो रहे हैं। अब जबकि इसको बनाने का मकसद, इसको करने का मकसद, इस सर्वे का मकसद था कि जो लोग पीछे छूट गए हैं उन्हें मुख्य धारा में ले आना। इस बात को लेकर के शिवानंद तिवारी ने कई बात कही है। उन्होंने कहा है कि लोकतंत्र को बचाने के लिए आईएनडीआईए गठबंधन राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन करे और देश भर में इस तरह की गणना की बात उन्होंने कही है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि इस गणना से पिछड़ों, अति पिछड़ों, दलित, आदिवासी, अकलियत और महिलाओं की गणना और उनको सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक सर्वेक्षण व के प्रश्न हो सकता है। आप समझ सकते हैं कि इन्होंने सारी बातें कही है, लेकिन सवर्णों के बारे में एक शब्द भी नहीं कहा है। सवर्ण भी इसी समाज का हिस्सा है। इन्होंने नाम तो लिया है अति पिछड़ों का, पिछड़ों का, दलित का, आदिवासी का, अकलियत का और महिलाओं का, लेकिन सवर्णों की एक बार भी चर्चा नहीं की है। हालांकि ये समाजवादी नेता हैं, अपने आप को सवर्ण मानते भी नहीं हैं, खैर वो अलग बात है। लेकिन सर्वेक्षण के प्रश्न पर उन्होंने कहा है कि अब इसके तहत योजनाएं और रणनीति बननी चाहिए। उन्होंने कहा है कि आंदोलन से ही वंचित समाज के लोकतंत्र के प्रति जागरूकता आएगी और लोकतंत्र की रक्षा हो पाएगी। खैर, इन सारी बातों को रखते हुए उन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कहा है जो बताना आपके लिए बहुत जरूरी है। आईएनडीआईए गठबंधन को उन्होंने बाकी सब राय तो दी है कि आंदोलन कीजिए, इस देश में लोकतंत्र बचाना है, ये करना है, वो करना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण में साफ चिंता झलक रही है कि आईएनडीआईए गठबंधन बना है तो वो सत्ता से बेदखल हो जाएंगे। ये सारी बातें कहते हुए उन्होंने एक बात जो कही है कि न्यूज़ एंकर को जो गिरफ्तार किया गया है उस पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि इस पर प्रबुद्ध वर्ग को सामने आना चाहिए। तो क्या जो एक दर्जन के आसपास न्यूज एंकरों को इंडिया गठबंधन ने बैन किया है, ये भी गलत है? इस बात का और इस सवाल का जवाब निश्चित रूप से शिवानंद तिवारी को देना चाहिए। शिवानंद तिवारी एक तरफ की बात नहीं कर सकते हैं। अगर न्यूज़ क्लिक के संपादक का, उस टीम का गिरफ्तार होना नाजायज़ है तो इनको बैन करना भी नाजायज़ है। आपके पास या तो शब्द नहीं है जो आप उनको डिफेंड कर सकें, अपनी बातों को रख सकें, या फिर आपको ऐसा लगता है कि ये ज़रूरी नहीं है। आप किसी पर आरोप तो लगा सकते हैं, लेकिन उन आरोपों के साथ अपने आप को सही साबित करके आप आगे बढ़ने की क्षमता अगर रखते हैं तभी आप रियल में समाजवादी हैं और ये बातें सवाल के घेरे में जरूर हैं। जुड़े रहेगा Bharat Live के साथ। लालू प्रसाद के एक्शन में आने के बाद उनकी टीम एक्शन में आ गई है और लालू प्रसाद ने जब से कहा है कि अब वो फिट हो गए हैं, नरेंद्र मोदी को फिट कर देंगे, तो उनकी टीम लगातार एक्शन में है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।